I welcome you all to Awakening Classes. आज का हमारा लेक्चर रहेगा major sea ports of India plus international airports in India. जितने भी मेजर सी पोर्ट्स हैं इंडिया में, उनके रिलेटेड जितने भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है उसको हम कवर करेंगे। इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को देखेंगे, उनके कुछ नाम होते हैं जो स्पेसिफिक पर्सनैलिटीज पे रखे जाते हैं, उनको भी कवर करेंगे। और इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज भी देखेंगे ताकि ये टॉपिक होलिस्टिक वे में प्रिपेयर हो जाए फॉर your exam. सो बिना टाइम वेस्ट करे आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हम मेजर पोर्ट्स की लोकेशन देखें, उससे पहले हमें एक चीज समझना जरूरी है कि इंडिया में पोर्ट्स किस तरह से ऑपरेट होते हैं। तो सी पोर्ट्स, जिनको आप बंदरगाह भी कहते हो, ये एक ऐसी जगह होती है जहां पर हमारी शिप्स वगैरह आके रुकती हैं और वहां से हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं। तो इंडिया में जो सी पोर्ट्स हैं उनके रिलेटेड एक एक्ट है, आपको याद रखना है, इंडियन पोर्ट एक्ट 1908। तो इंडियन पोर्ट एक्ट जो 1908 का है वहीं पे डिफाइन है कि सी पोर्ट्स क्या होते हैं। सबसे पहले आपने ये याद रखना है। उसके अकॉर्डिंग सी पोर्ट्स के दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, एक होते हैं मेजर पोर्ट्स और दूसरे होते हैं माइनर पोर्ट्स। ठीक है, मेजर पोर्ट्स वो पोर्ट्स होते हैं जिनको कंट्रोल करने का काम, जिन जो कैसे मैनेज होंगे, जिनकी ऑनरशिप जो है वो सब सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती है, ये आपने याद रखना है। और इंडिया में अभी 13 मेजर पोर्ट्स हैं और एक अंडर कंस्ट्रक्शन। अभी हम सभी देखेंगे 13 मेजर पोर्ट्स इंडिया में हैं और एक अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो मेजर पोर्ट्स वो पोर्ट्स होते हैं जिनकी ऑनरशिप और जिनकी मैनेजमेंट कौन देखती है, central government. But minor ports की अगर हम बात करें, उनकी मैनेजमेंट और ऑनरशिप किसके अंडर आती है, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आती है, ये आपने याद रखना है। ठीक है, सबसे पहले क्या होता था, एक एक्ट था, आपने याद रखना है, major port transport act, major port trust act, major port trust act, ये एक एक्ट था, ये एक्ट आया था 1963 में। इस एक्ट के अकॉर्डिंग जितने भी मेजर पोर्ट्स थे ना, इनको रेगुलेट किया जाता था, इनके ऑपरेशन को देखा जाता था इस एक्ट के थ्रू। बट 2021 में क्या हुआ है, अब इसको रिप्लेस कर दिया है एक एक्ट ने जिसका नाम है मेजर पोर्ट अथॉरिटीज एक्ट। क्या नाम है? मेजर पोर्ट अथॉरिटीज एक्ट। आपको पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया में जो मेजर पोर्ट्स हैं उनको रेगुलेट किसके थ्रू किया जाता है, तो मेजर पोर्ट अथॉरिटी एक्ट 2021 का, इसके थ्रू रेगुलेट किए जाते हैं, रेगुलेट किया जाता है जितने भी मेजर पोर्ट्स हैं इंडिया में। इससे पहले कौन सा था, मेजर पोर्ट ट्रस्ट एक्ट, इसी को रिप्लेस करा मेजर पोर्ट अथॉरिटीज एक्ट ने। ये चीज आपको याद रखनी है। तो सी पोर्ट्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, मेजर पोर्ट जिनकी ownership as well as management central government देखती है, और बहुत से माइनर पोर्ट्स हैं जो स्टेट गवर्नमेंट के ऑनरशिप के अंडर आते हैं। ठीक है, इंडियन पोर्ट्स एक्ट 1908 में सी पोर्ट्स को डिफाइन किया गया है। इंडिया में 13 मेजर पोर्ट्स हैं और एक अंडर कंस्ट्रक्शन मेजर पोर्ट है जो कहाँ पर है ये मैं अभी बता देता हूँ, महाराष्ट्र के वधवन, महाराष्ट्र में है और इस पोर्ट का नाम है वधवन पोर्ट। क्या नाम है? वधवन पोर्ट, और कहां पर है? महाराष्ट्र में। ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अभी हम लोकेशन देखते हैं जो डिफरेंट मेजर पोर्ट्स हैं इंडिया के। देखो, सबसे पहला मेजर पोर्ट अगर हम इंडिया की बात करें, अभी मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप एक पेन नोटबुक साथ लेके बैठें। जैसे मैंने ये पोर्ट रिलेटेड चीज़ें बताई है ना, सी पोर्ट क्या है, मेजर माइनर, इनको लिख दें वहां पर, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं इनमें क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। जैसे अभी इंडिया में मेजर पोर्ट को कौन, कौन से एक्ट के थ्रू आप रेगुलेट करते हो, या इस एक्ट ने किसको रिप्लेस करा था, मेजर पोर्ट की ऑनरशिप किसके अंडर होती है, तो ये यही चीज़ें आपको एमसीक्यूज बनेंगे आगे जाके, तो ये आप साथ साथ लिख सकते हैं। प्लस अगर अभी हम देखेंगे जो मेजर पोर्ट्स हैं इंडिया में, उनके रिलेटेड एडिशनल इन्फॉर्मेशन इस मैप में नहीं है, बट आपको वो साथ साथ लिखनी है फॉर your exam. देखो सबसे पहला मेजर पोर्ट, अगर देखो पहले हम वेस्ट कोस्ट की बात करते हैं। देखो ये है ना इंडिया हमारा, तो ये वेस्टर्न कोस्ट आ जाता है, ये वेस्टर्न कोस्ट लाइन आ जाती है ये वाली, और ये आ जाती है ईस्टर्न कोस्ट लाइन। तो पहले हम वेस्टर्न कोस्ट लाइन वाले मेजर पोर्ट देख लेते हैं, फिर हम ईस्टर्न वाले देखेंगे। सबसे वेस्टर्न पोस्ट की अगर हम बात करें, सबसे पहले गुजरात में आ जाता है कांडला पोर्ट, तो ये है गुजरात का कांडला पोर्ट, ये आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे पहला फीचर है इसका, ये एक टाइडल पोर्ट है। कौन सा पोर्ट है? टाइडल पोर्ट है। सेकंड इसका इंपॉर्टेंट फीचर ये है कि इसको, इसका एक और नाम है कांडला पोर्ट का, दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट। क्या नाम है? दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट। तो ये भी आपको याद रखना है फॉर your exam. देखो और ये ना इसको एक फ्री ट्रेड जोन डिक्लेयर किया गया। फ्री ट्रेड जोन डिक्लेयर करने का मतलब होता है कि जहां पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज को बहुत इजी कर दिया जाए ताकि इजीली वे में ट्रांसपोर्ट हो सके, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो सके। तो आपने कांडला पोर्ट के बारे में कुछ चीजें याद रखनी है। एक तो ये टाइडल पोर्ट है, दूसरा इसको दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट भी कहते हैं, और इसको फ्री जोन जो है, फ्री ट्रेड जोन डिक्लेयर कर दिया गया है ताकि एक्सपोर्ट इंपोर्ट इजीली हो सके। ये चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद हम महाराष्ट्र में आते हैं। महाराष्ट्र में दो इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं, एक है मुंबई पोर्ट, एक है Jawaharlal Nehru port trust, Jawaharlal Nehru port trust. ये दोनों इंपॉर्टेंट पोर्ट हैं, इनमें स्लाइट सा डिफरेंट है, डिफरेंस है, आपने वो अ, समझना है फॉर your exam. देखो as far as Mumbai port is concern, Mumbai port जो है वो लार्जेस्ट पोर्ट है एरिया वाइज इन इंडिया, तो ये आपने याद रखना है, largest port area wise in India. लेकिन ये कौन सा लार्जेस्ट आ जाता है? नेचुरल पोर्ट की बात करिए, एक नेचुरल पोर्ट है, ठीक है, नेचुरली पोर्ट क्रिएटेड है ऑन, अ, ओशन, हमारे यहाँ पे अरेबियन सी में है, तो ये लार्जेस्ट पोर्ट आ जाता है इंडिया का। तो कौन सा है largest port in India? Mumbai port. या आपको एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकता है which is the largest natural port in India, तो वहां पर भी आपने मुंबई पोर्ट पे ही मार्क करना। और ये बिजिएस्ट पोर्ट भी है इंडिया का, तो इंडिया का सबसे बिजिएस्ट पोर्ट भी कौन सा है? मुंबई पोर्ट है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। एज फार एज जेएनपीटी की बात करें अगर हम, इसको हमने बनाया ही इसलिए था क्योंकि देखो मुंबई पोर्ट सबसे बिजिएस्ट पोर्ट था, उसकी जो फंक्शनिंग है उसको थोड़ा ईजी करने के लिए हमने एक पोर्ट बनाया जिसका नाम है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट, ठीक है। अगर इसकी बात करें, ये लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है, तो ये कौन सा है? लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है, ये आपने याद रखना है, लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है। और सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट भी है, largest container port in India. अगर आपको कोई पूछे largest container port in India, तो वो भी कौन सा है? जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट है। ये चीज आपको याद रखनी है फॉर your exam, ठीक है। और इसको बनाया इसलिए गया था to reduce workload of Mumbai port. Mumbai port के वर्कलोड को कम करने के लिए हमने किसको बनाया? जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट को। इसको नवा शिवा पोर्ट भी कहते हैं, नवा शिवा मुंबई में है तो इसलिए इसको नवा शिवा पोर्ट भी कहते हैं। ये चीजें आपको याद रखनी है। अभी तक हमने तीन पोर्ट्स को कवर करा है। कांडला पोर्ट टाइडल पोर्ट भी कहते हैं, दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट भी कहते हैं, फ्री ट्रेड जोन इसको डिक्लेयर करा गया है। मुंबई और जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट दोनों महाराष्ट्र में। मुंबई पोर्ट की बात करें तो ये लार्जेस्ट नेचुरल पोर्ट है और लार्जेस्ट पोर्ट भी बोला जाता है इंडिया का, ये बिजिएस्ट पोर्ट है इंडिया का। और जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट जो है इसको लार्जेस्ट आर्टिफिशियल जो है पोर्ट कहा जाता है इंडिया का, और लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट भी है इंडिया का, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम चलें उसके बाद नीचे महाराष्ट्र के नीचे ये गोवा आ जाता है। गोवा में कौन सा पोर्ट है? मारमुगाओ पोर्ट, ये आपने याद रखना है, ठीक है। मारमुगाओ पोर्ट कहां पर है? गोवा में, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट कर्नाटका की बात करें तो कौन सा पोर्ट है? मंगलूर पोर्ट। कौन सा पार्ट है? पोर्ट है हमारा मंगलुरु पोर्ट, कहां पर है? कर्नाटका में। देखो ये आयरन ओर के लिए फेमस है, देखो यहाँ से आयरन एक्सपोर्ट होता है, ये आयरन ओर के लिए फेमस है। क्यों एक्सपोर्ट होता है? क्योंकि यहाँ पर धारवाड़ प्लेट्यू है, ठीक है, कुद्रेमुख माउंटेन्स है यहाँ पर, और वहां पर धारवाड़ एक प्लेट्यू है, उस प्लेट्यू में आयरन बहुत ज्यादा पाया जाता है, तो यहाँ से आयरन एक्सपोर्ट होता है। तो इसलिए आपको याद रखना है कि मंगलूर पोर्ट जो है वो कहाँ पर है? कर्नाटका में, और किसके लिए फेमस है ये भी पता होना चाहिए, आयरन ओर के लिए, ठीक है। उससे नीचे अगर हम चलें केरला में, तो केरला में कोची पोर्ट है। तो कौन सा पोर्ट है केरला में? कोची पोर्ट है, ये भी आपको याद है। तो वेस्ट कोस्ट में हमने कौन कौन सा देख लिया? Kandla port, Mumbai port, Jawaharlal Nehru port trust, Marmagao port जो गोवा में है, उसके बाद मैंगलोर पोर्ट जो कर्नाटका में है, और कोची आ गया जो हमारा वेस्ट कोस्ट में केरला में आता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें <clears throat> ईस्ट कोस्ट की, तो सबसे पहले हम नीचे से ही स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम तमिलनाडु की बात करें, तमिलनाडु में तीन पोर्ट हैं इंपॉर्टेंट, तीनों मेजर पोर्ट इंपॉर्टेंट जो है वो तमिलनाडु में आपको याद रखना है। सबसे नीचे जो ये वाला पोर्ट है that is Tuticorin port. क्या नाम है इसका? ट्यूटिकॉन पोर्ट, आपको याद रखना है। ये शेलो पोर्ट है, शेलो, शेलो मतलब यहाँ पर पानी जो है वो इतनी इन डेप्थ नहीं है, ये आपको याद रखना है। इसका दूसरा नाम वीओ चिदम्बरम पोर्ट भी है, वीओ चिदम्बरम पिल्लाई जी के नाम पे इनका रखा गया है, तो ट्यूटिकॉन पोर्ट कहते हैं इसको, और वीओ चिदम्बरम पिल्लाई पोर्ट भी इसको कहते हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके ऊपर चले जाए हम तो यहाँ पर आ जाता है चेन्नई पोर्ट। चेन्नई और एन्नोर पोर्ट दोनों इकट्ठे हैं, तो चेन्नई पोर्ट जो है ये भी one of the major port है और ये सबसे अर्लीस्ट मेजर पोर्ट है। तो सबसे पुराना मेजर पोर्ट जो माना जाता है वो किसको माना जाता है? चेन्नई पोर्ट को माना जाता है, ठीक है। जो हमारे तेरह मेजर पोर्ट है उनमें सबसे पुराना कौन सा है? चेन्नई जो है पोर्ट है, ये आपको याद रखना। उसके बाद इन्नोर पोर्ट जो है ये भी तमिलनाडु में है, इसका दूसरा नाम कमाराजर पोर्ट भी है, ये भी आपको याद रखना है। तो ये तीनों जो पोर्ट्स हैं ये तीनों कहाँ पर हैं? तमिलनाडु में। कई बार पूछा जाता है, इनकी लोकेशन पूछी जाती है, ज्यादातर एग्जाम में लोकेशन पूछी जाती है, जैसे मैंगलोर पोर्ट कहाँ पर है, कई बार ये पूछ लिया जाता है कि लार्जेस्ट पोर्ट कौन सा है। तो इस तरह से आपको इस टॉपिक को प्रिपेयर करना है for your one day exam, ठीक है। Next Visakhapatnam port. Visakhapatnam port को वाइजैग पोर्ट भी कहते हैं, ये कहाँ पर है? ये आंध्र प्रदेश में। विशाखापट्टनम पोर्ट कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश। और इसकी सबसे बड़ी क्वालिटी ये है कि ये डीपेस्ट पोर्ट है इंडिया का। तो डीपेस्ट सबसे गहरा पोर्ट जो है इंडिया का वो कहाँ पर है? विशाखापट्टनम में है, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में, ये आपको याद रखना है। उसके बाद ओडिशा की बात करें, ओडिशा में कौन सा पोर्ट है? पारादीप पोर्ट जो है वो ओडिशा में है, ये आपको याद रखना है। देन अगर हम बात करें वेस्ट बंगाल के अंदर, इसका नाम है कोलकाता पोर्ट, कोलकाता पोर्ट भी कहते हैं इसको।
इस पोर्ट की एक खासियत है, इसका पहले दूसरा नाम आप याद कर लो, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट भी कहते हैं इसको, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट भी इसको कहते हैं, ठीक है, ये आपको नाम याद रखना है। नेक्स्ट ये हुगली रिवर पे है, तो आपको पता है हुगली रिवर है यहाँ पर, जो गंगा के आगे जाके डिवीजन है, तो हुगली रिवर है यहाँ पे, तो हुगली रिवर के ऊपर ये पोर्ट है, इसलिए इसको लार्जेस्ट रिवराइन पोर्ट भी कहते हैं। तो ये ये रिवर के ऊपर पोर्ट है ना, देखो ये पोर्ट इंडिया की टेरिटरी के अंदर है, ये इंडिया की ओशनिक टेरिटरी में नहीं है, इंडिया की लैंड बाउंड्री के अंदर है, तो ये एक रिवर पे है, इसलिए इसको रिवराइन पोर्ट भी कहते हैं। तो लार्जेस्ट रिवराइन पोर्ट है इंडिया का, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अभी तक हमने कितने पोर्ट्स कवर कर लिए, one Kandla port, two three four five six seven eight nine ten eleven twelve. तो सर आप थर्टीन बोल रहे थे मेजर पोर्ट्स हैं, तो थर्टीन मेजर पोर्ट जो है वो पोर्ट ब्लेयर है यहाँ पर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में, ये आपको याद रखना है। और फोर्टीन अभी मैंने आपको बता चुका हूँ कि फोर्टीन पोर्ट जो है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, उस पोर्ट का क्या नाम है, वधवान पोर्ट, और वो वधवान पोर्ट कहाँ पर है, महाराष्ट्र में। तो यहाँ पर ये महाराष्ट्र में जब डिक्लेयर हो जाएगा तो वधवान पोर्ट कहाँ पर होगा, महाराष्ट्र में। So this is all about major sea ports in India. Sea ports के रिलेटेड यहीं से क्वेश्चन फ्रेम होगा या वही पूछ सकता है कोई एक्ट वगैरह क्या है, तो आपको इन पोर्ट्स की लोकेशन आप मैप की हेल्प से याद रखो और जो भी इंपॉर्टेंट जो फीचर है इसके साथ एसोसिएटेड उसको भी देख सकते हैं। एक बार हम इसको रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद हम एयरपोर्ट्स पे चलते हैं, then हम एमसीक्यूज लाए हैं मैंने इसके ऊपर, तो जब आप एमसीक्यूज कवर करोगे तो आपको इजिली समझ आ जाएगा कहाँ पर आपको डाउट आ रहा है, ठीक है। तो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे ऊपर गुजरात में कांडला पोर्ट आ जाता है, इसको टाइडल पोर्ट, दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट भी कहते हैं। मुंबई में बात करें महाराष्ट्र में तो मुंबई पोर्ट और जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट है। मुंबई पोर्ट की बात करें तो वो लार्जेस्ट नेचुरल पोर्ट है, ठीक है, और बिजिएस्ट भी है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट की बात करें तो ये लार्जेस्ट आर्टिफिशियल और लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट भी है, ठीक है। उसके बाद अगर हम गोवा की बात करें तो यहाँ पे मारमुगाओ पोर्ट है। उसके बाद कर्नाटका की बात करें तो मंगलुरु पोर्ट है। केरला की बात करें तो कोची पोर्ट है, ठीक है। कर्नाटका वाला जो है आयरन ओर के लिए फेमस है, ये आपको याद रखना है। Then Tamil Nadu में तीन इंपॉर्टेंट पोर्ट हैं। देखो कई बार ना ये भी पूछ लेता है, ये चीज याद रखना, इनको वेस्ट से ईस्ट लगाओ, तो सबसे वेस्ट में देख लो आप। तभी मैं मैप यहाँ पर करता हूँ, ऐसे तो मैं बिना डायरेक्ट एमसीक्यूज भी ला सकता हूँ, बट मैं इसीलिए मैप लाता हूँ कि आपको थोड़ी बहुत लोकेशन का भी पता चले। कई बार तीन चार आपको पोर्ट दे दिया जाएगा, बोला जाएगा कौन सा ईस्ट में है कौन सा वेस्ट में है, then कौन सा आप उसको साउथ से नॉर्थ लगाओ, तो थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। तो सबसे साउथ में है जो ट्यूटिकॉन पोर्ट है, जिसको वीओ चिदम्बरम पोर्ट भी कहते हैं। उसके ऊपर जो है चेन्नई और एन्नोर पोर्ट आ जाते हैं। ये तीनों पोर्ट कहाँ पर है, तमिलनाडु में। चेन्नई ओल्डेस्ट है, आपको याद रखना है, ठीक है। जो ट्यूटिकॉन पोर्ट है वो शैलो है, जैसे आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम पोर्ट है, वाइजैग पोर्ट ये डीपेस्ट है, आपको याद रखना है। उड़ीसा में पारादीप पोर्ट है और कलकत्ता पोर्ट जो है, जो हुगली रिवर पे है, जिसको हुगली हुगली पोर्ट भी कहते हैं, वो इंडिया का रिवराइन पोर्ट है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। This is all about major sea ports in India. अभी हम इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को कवर करते हैं, then उसके बाद हम इसको रिवाइज करेंगे with the help of MCQ. देखो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है एयरपोर्ट्स।
एयरपोर्ट्स को देखने से पहले आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि इंडिया में कितने एयरपोर्ट्स हैं। देखो इंडिया में 34 एयरपोर्ट्स इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं और कई जगहों में 35 भी जो है वो शो कर रहा है, तो near about 34 35 international airports India में हैं, ठीक है। अब हम इस एयरपोर्ट्स के रिलेटेड किस तरह से क्वेश्चन आ सकता है आपको ये समझना है। तो पहले एयरपोर्ट्स को काम, एयरपोर्ट्स का काम कौन देखता है आपने, आपको ये पता होना चाहिए। तो इंडिया के अंदर एक एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, तो ये आपको याद रखना है, airport authority of India, authority of India AAIB से कहते हैं। तो यही जो है यही रेगुलेट करती है जितने भी एयरपोर्ट्स का काम होता है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ठीक है। अब ये जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ये कौन सी बॉडी है पूछा जाता है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी वो होती है जो किसी एक्ट के थ्रू बनी हो, तो आपको पता होना चाहिए एक एक्ट के थ्रू बनी है। एक एक्ट आया था 1994 में, उसका नाम था airport authority of India act. तो कब आया था? 1994 में। इस एक्ट के थ्रू ये बॉडी बनी है, इसलिए हम इसको एक स्टैट्यूटरी बॉडी कहते हैं। एक होती है कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी। कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी वो होती है जिसका कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हो, कॉन्स्टिट्यूशन किसी आर्टिकल के थ्रू बनी हो। बट अगर किसी पार्लियामेंट के एक्ट पास होने पर कोई बॉडी बनी होती है उसको बोलते हैं स्टैट्यूटरी बॉडी। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, 1995 में ये बनी थी और कौन से एक्ट के थ्रू बनी थी? Airport authority of India act 1994 में, ठीक है। देखो ये कैसे बनी थी। इनिशियली हमारे पास दो बॉडीज होती थी, एक होती थी international airport authority of India जो इंटरनेशनल फ्लाइट वगैरह को देखती थी, एक थी नेशनल एयरपोर्ट अथॉरिटी। इन दोनों को मर्ज करके, इन दोनों को कंबाइन करके एक अथॉरिटी बनाएगी जिसका नाम रखा गया international airport sorry airport authority of India, जो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, एयरपोर्ट अथॉरिटी इंडिया एक्ट के थ्रू बनेगी। और ये किसके अंडर आती है? मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंदर। किसके अंदर आती है? Ministry of civil aviation. आप मुझे क्वेश्चन का आंसर दोगे कि अभी यूनियन मिनिस्टर कौन है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन का? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, आपकी जनरल जीके चेक करने के लिए मैं दे रहा हूँ ये कि अभी रिसेंट सभी मुझे आंसर करेंगे जो जो ये लेक्चर देखेगा कि मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन का भी यूनियन मिनिस्टर जो है वो कौन है, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं ये कुछ इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। देखो यहाँ से क्वेश्चन यही फ्रेम हो सकता है कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है इंपॉर्टेंट, उनका वो कौन सी प्लेस में, वो किसी के नाम पे, ऐसे जो है वो फ्रेम हो सकता है। या अगर किसी एयरपोर्ट के रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है तो वो भी आपको पता होना चाहिए। तो देखो मैं आपको एक चीज पहले ही बता दूं, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के रिलेटेड मैंने पहले भी लेक्चर्स लाए हुए हैं, उन लेक्चर्स को भी देखो। जो चीजें मैंने वहां पर कवर करी है मैं वापस रिपीट नहीं करता बार बार, क्योंकि आप वो वीडियोस को एक्सेस कर सकते हो ताकि नई से नई इन्फॉर्मेशन आपको मिले, ताकि होलिस्टिक वे में आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर हो जाओ। तो आप वो लेक्चर जरूर देख लेना, ठीक है। अब हम देखते हैं कुछ एयरपोर्ट और सिटीज के नाम। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? दिल्ली में, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और एयरपोर्ट्स के रिलेटेड इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको याद होना चाहिए कि international Indira Gandhi international airport कहाँ पर है? दिल्ली में। देखो ये तो सिंपल है, छत्रपति शिवाजी महाराज महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे, तो इनका इंटरनेशनल एयरपोर्ट इनके नाम पे वो मुंबई में होगा। केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मतलब वर्ल्ड लेवल पे रिप्रेजेंट होता है, इंडिया को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, एस्पिरेशन के तौर पे, तो आपको पता होना चाहिए केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, बेंगलुरु में। चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट नाम से ही पता चले चेन्नई में। नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट कलकत्ता में है, तो सुभाष चंद्र बोस जो है वो उड़ीसा वेस्ट बंगाल रीजन से बिलोंग करते थे, तो वहीं पर है। राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ये कहाँ पर है, हैदराबाद में, आपको पता होना चाहिए। कोचिन तो नाम से ही है, कोची में है, केरला में। गोवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट नाम से ही है, गोवा में है, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल ये कहाँ के, गुजरात के, तो गुजरात के अहमदाबाद में है, इनका तो आपको पता होना चाहिए। कैलिकट इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो कैलिकट जो है इसका दूसरा नाम भी आपको याद रखना है, कारीपुर एयरपोर्ट। तो कारीपुर एयरपोर्ट का दूसरा नाम क्या है, कैलिकट एयरपोर्ट। ये कहाँ पर है, कैलिकट में, केरला में, ठीक है। अगर आपको पता होगा जब पोर्टुगीज इंडिया में आए तो उन्होंने कैलिकट में ही लैंड करा था, केरला में, तो ऐसे भी आप याद रख सकते हो। Shri Guru Ramdas ji international airport important है, कहाँ पर है, अमृतसर में। देखो देवी अहिल्याबाई होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो अहिल्याबाई होलकर, देखो ये मराठा कॉन्फेडरेसी से बिलोंग करते थे, होलकर्स हो गए, शिंदियाज हो गए, तो होलकर्स इंदौर रीजन में रहते हैं, तो इनके नाम पे एयरपोर्ट कहाँ पर है, इंदौर में है, आप ऐसे याद रख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव, नेक्स्ट पे मूव करते हैं, डॉक्टर बाबा साहिब अंबेडकर। तो बाबा साहिब अंबेडकर जिनको मॉडर्न मनु भी कहते हैं, हमारे फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, इनके नाम पे जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, नागपुर में है, ठीक है, महाराष्ट्र रीजन में है। बीजू पटनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट, अगर आपको उड़ीसा के सीएम का पता होगा नवीन पटनायक जी, तो आप ये यहाँ से इजीली कर सकते हो कि बीजू पटनायक कहाँ के होंगे, उड़ीसा रीजन के, उड़ीसा के भुवनेश्वर में है। उसके बाद तिरुचिरापल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिसको त्रिची इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी कहते हैं, ये कहाँ पर है, त्रिची में, साउदर्न में है, ये आपको याद रखना है। लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, वाराणसी में। चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट लखनऊ में है। गया नाम से ही पता चल रहा है गया में है, बिहार में। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जयपुर में है, राजस्थान में। महाराणा प्रताप एयरपोर्ट, देखो महाराणा प्रताप उदयपुर के थे तो उदयपुर एयरपोर्ट भी इनको कहते हैं, तो राजस्थान से बिलोंग करते थे। कन्नौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कन्नौर में है। त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल एयरपोर्ट को तिरुवनंतपुरम इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी कहते हैं, केरला में है, त्रिवेंद्रम में, आपको याद रखना है। राजा भोज एयरपोर्ट, इसको भोपाल एयरपोर्ट भी कहते हैं, कहां पर है, भोपाल में। देखो अब आपको एग्जाम में भोपाल एयरपोर्ट नहीं पूछेगा, वो पूछ लेगा राजा भोज एयरपोर्ट, तो आपको आइडिया नहीं होगा कि कहां पर है, तो इसलिए आपको ये पता होना चाहिए। जैसे लाल बहादुर शास्त्री, अभी कुछ लोग लाल बहादुर शास्त्री जी का सुन के वाराणसी मार्क करेंगे, आ, कुछ ये भी मार्क कर सकते हैं उत्तराखंड, क्योंकि वो लबासना का सोचेंगे, लाल बहादुर शास्त्री नेशनल अकेडमी वहां पर है, तो आपको ना आइडिया होना चाहिए कि कहाँ पर किस रीजन में है, तो इसको एक दो बार देखोगे तो आपको इजीली प्रिपेयर हो जाएगा। मैंगलोर वाला तो आपको पता हो जाएगा, अभी हमने सी पोर्ट भी देखा, मैंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसको बाजपी एयरपोर्ट भी कहते हैं, कहाँ पर है, मैंगलोर में। चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसको मोहाली एयरपोर्ट भी कहते हैं, कहाँ पर है, चंडीगढ़ में। इसको आपके आपको याद रखना है और इसका नाम चेंज करके शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट भी रखा गया, तो वो भी चेक कर लेना। मदुराई इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, मदुराई तमिलनाडु में। बीर टिकैंद्रजीत इंटरनेशनल एयरपोर्ट इम्फाल में है। शेखुल आलम श्रीनगर में है, शेखुल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट श्रीनगर में है, इंपॉर्टेंट है। लोकप्रिय गोपीनाथ बरदोलिया जो है इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये गुवाहाटी में है, ठीक है, असम के गुवाहाटी में। Then सूरत इंटरनेशनल एयरपोर्ट सूरत में है, पुणे इंटरनेशनल लोहेगांव एयरपोर्ट जो है पुणे में है। उसके बाद जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट पटना में है। बगडोगरा एयरपोर्ट जो है इस, ये कहाँ पर है? सिलीगुड़ी, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में। और वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? पोर्ट ब्लेयर में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। देखो ये चीजें आपको याद ही करनी है, इसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता, आपको बार बार ये लेक्चर सुनना आपके दिमाग में बैठ जाए। कुछ तो नाम ऐसे ही हैं जो उस रीजन से एसोसिएटेड हैं तो वो तो आप कर सकते हो, बट कुछ ऐसे हैं जो आपको नहीं पता, उनके लिए आपको एक दो बार वीडियो देखनी पड़ेंगी, आपको इजीली क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आप कुछ एमसीक्यूज में मूव करते हैं। देखो एमसीक्यूज जो मैंने इन दोनों टॉपिक्स पे लाए हुए हैं ना, उसमें करंट भी इंक्लूड करा हुआ है ताकि करंट पोर्शन भी आपको कवर हो जाए। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ये करंट रिलेटेड क्वेश्चन है। फोर्थ हेली इंडिया समिट, तो हेली इंडिया समिट होती है, अभी फोर्थ हेली इंडिया समिट हुई थी, वो जम्मू कश्मीर में हुई थी, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। विद द थीम, थीम थी helicopter for last mile connectivity. तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि हेली इंडिया समिट इस बार कौन सी हुई है, चौथी हुई है, फोर्थ वन हुई है, कहां पर हुई है, जम्मू कश्मीर में, ये भी पता होना चाहिए। और इस बार की थीम क्या थी, तीन क्वेश्चन तो यहीं पे कवर हो गए, helicopter for last mile connectivity, ठीक है। Under the Udan scheme government aims, अभी उड़ान स्कीम के अंडर गवर्नमेंट एम कर रही है to develop 75 airports by 2024। तो 75 एयरपोर्ट वो बनाएगी बाय 2024। अब हमें बताना कि इन दोनों स्टेटमेंट में कौन सी सही है, कौन सी गलत है, या दोनों सही है या दोनों गलत है, ठीक है। Only one, only two, both one and two और नीदर वन नीदर टू। तो हमें ये बताना, देखो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, पहली स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है कि फोर्थ हेली समिट हुई थी रिसेंटली जम्मू कश्मीर में और इसकी थीम भी थी helicopter for last mile connectivity, ठीक है, helicopter for last mile connectivity, ministry of civil aviation ने इसको ऑर्गेनाइज कराया था, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें उड़ान स्कीम, हाँ उड़ान स्कीम एक है इंडिया में एग्जिस्ट करती है जिसका नाम है उड़े देश का आम नागरिक। ये एक स्कीम है जिसमें एयरपोर्ट वगैरह बनाए जाते हैं। इसके मुताबिक ये है कि इंडिया 75 एयरपोर्ट बनाएगी 2024, ये लाइन गलत है, ठीक है। इंडिया ने ये एम करा है कि इंडिया 100 एयरपोर्ट्स बनाएगी, 100 एयरपोर्ट्स बनाएगी बाय 2024। तो ये जो स्टेटमेंट है सेकंड गलत हो जाती है, तो इसलिए आपका आंसर जो है ओनली वन आ जाएगा, ठीक है। आई होप ये आपको समझ आया होगा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which airport of India won the second rank in Cirium list of top performing global airports of 2022। तो ये इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है क्योंकि ग्लोबल एयरपोर्ट्स जो हैं पूरे वर्ल्ड लेवल में जितने भी एयरपोर्ट्स हैं 2022 में, उनकी परफॉर्मेंस के बेसिस में सीरियम लिस्ट में इंडिया के कौन से एयरपोर्ट को सेकंड रैंक में रखा गया है, ठीक है। तो इंडिया का कोई एयरपोर्ट सेकंड रैंक पे आया, इसका मतलब फर्स्ट रैंक पे कोई बाहर का किसी कंट्री का आया होगा, वो भी देखेंगे, बट इंडिया का कौन सा एयरपोर्ट है जो सेकंड रैंक में आया है? न्यू दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई और चेन्नई। तो बेंगलुरु एयरपोर्ट जो है ना, जिसका मैंने आपको नाम बताया था केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है बेंगलुरु में है, उसको सेकंड रैंक मिला है Cirium list of top performing global airports of 2022। इस क्वेश्चन को आपको याद रखना है, ठीक है। और पहले नंबर पे कौन आया तो वो भी आपको पता होना चाहिए, हनीडा एयरपोर्ट है, हनीडा एयरपोर्ट है, कहाँ पर है ये? जापान के टोक्यो में। तो हरीडा एयरपोर्ट कहाँ पर है? टोक्यो में। इसको रैंक वन मिला है और रैंक सेकंड में हमारा बेंगलुरु एयरपोर्ट आया। और इंडिया का जो दिल्ली में इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है ना, वो सेवन्थ रैंक पे आया, ये भी आप याद रख सकते हो। मेजर आपको यही याद रखना कि सेकंड रैंक में कौन सा आया है, बेंगलुरु, और फर्स्ट रैंक में हनीदा एयरपोर्ट है टोक्यो जापान में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। What is the name of the satellite based augment, augmentation system jointly developed by ISRO and Airport Authority of India? देखो, इसरो और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने मिलकर एक नेविगेशन सिस्टम बनाया है इंडिया की एयरलाइंस के लिए। उस नेविगेशन सिस्टम का हमें नाम बताना है, निपुण, कलम, गगन और विकास। ठीक है, तो क्या नाम है उसका? गगन। गगन की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, जीपीएस, ये मैंने करंट अफेयर्स में भी करा था cover, GPS aided geo augmented augmented navigation system, geo augmented navigation system. तो ये है गगन की फुल फॉर्म। ये एक नेविगेशन सिस्टम है जो हमारी एयरलाइंस को हेल्प करेगा और इसको डेवलप करा है किस किस ने मिलकर, इसरो और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। देखो करंट अफेयर्स मैंने ईयरली करंट अफेयर्स की कंपाइलेशन की प्लेलिस्ट में आप वीडियो डाली हुई है, तो वो टॉपिक्स में है, वो आप देख सकते हो, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। Where is the Shri Guru Ramdas ji international airport? तो कहाँ पर है श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट? तो ये अभी हमने देखा है कहाँ पर है, अमृतसर पंजाब में। ठीक है, आपको आप ट्राई करो इन क्वेश्चन को करने की, एक बार आपने सुना है तो I hope ये क्वेश्चन आप इजीली कर पाओगे। Which city houses the Devi Ahilyabai Holkar international airport? तो इसमें मैंने एम्फेसाइज भी करा था कि होलकर्स जो हैं वो कहाँ के हैं, तो उस बेसिस में आप कर सकते हो। चेन्नई तमिलनाडु, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश, मणिपुर इम्फाल। देखो ये तीनों तो इजीली एलिमिनेट कर सकते हो क्योंकि ये महारा ये, ये जो है मराठा से बिलोंग करते हैं, महाराठा चेन्नई में भी नहीं है, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में नहीं, मणिपुर इम्फाल ये नॉर्थ ईस्टर्न में भी नहीं थे, तो यहाँ पर इंदौर आ जाएगा। महाराष्ट्र के रीजन में और इंदौर वगैरह में ये एक्टिव थे, तो यहाँ से भी आप एलिमिनेट कर सकते थे। बट आपको ये पता होना चाहिए ऑप्शन के आप तक कंफ्यूजन में महाराष्ट्र भी हो तो आप ऐसा नहीं कर सकते। Next, which city houses the Lokpriya Gopinath Bordoloi international airport? तो हमें बताना है कि लोकप्रिय जो गोपीनाथ बरदोलिया जी हैं उनका इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो उनके नाम पे रखा गया है वो कहाँ पर है? विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश, तिरुपति आंध्र प्रदेश, गुवाहाटी असम, गया बिहार और नन ऑफ these. तो कहाँ पर है? गुवाहाटी असम में लोकप्रिय गोपीनाथ बरदोलिया इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ये आपको याद रखना। Where is Veer Savarkar international airport located? तो वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? Pune Maharashtra, Bhopal Madhya Pradesh, Port Blair Andaman and Nicobar island, Guwahati Assam और नन ऑफ these. तो कहाँ पर है? Port Blair Andaman and Nicobar में हमने देखा वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट लोकेटेड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Where is Kandla port located? तो कांडला पोर्ट कहाँ पर है? तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका और गुजरात। कहाँ पर है? गुजरात में है। ये एक टाइडल पोर्ट है, दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट भी इसको कहते हैं। देखो रिवाइज कर लो, दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट भी कहते हैं, गल्फ ऑफ कच्छ में है ये, तो आप याद रख सकते हो। तो फ्री ट्रेड जोन यहाँ पर प्रोवाइड किया गया टू प्रमोट एक्सपोर्ट। ठीक है, which state houses Marmugao port? तो मारमुगाओ पोर्ट कहाँ पर है? गोवा में है, ये आपने याद। देखो एक फीचर और मैं आपको गोवा पोर्ट के बारे में बता देता हूँ, ये एस्चुरी पे बना हुआ है।
ठीक है, एस्चुरी पे बना हुआ है और ये एस्चुरी क्रिएट करी है जुआरी रिवर। जुआरी रिवर जो है वो फ्लो करती है गोवा रीजन में, उसके थ्रू एक एस्चुरी क्रिएट होती है, उस एस्चुरी में जो है वो मारमुगाओ पोर्ट है, ठीक है। देखो एस्चुरी कुछ नहीं होता कि जैसे ईस्ट कोस्ट में आगे जाके एक डेल्टा की फॉर्मेशन होती है ना, वो लॉन्ग जो है जो सेडिमेंट्स लेके जाती हैं हमारी रिवर्स जो है वो आगे जाके डेल्टास बनाती हैं बड़ा बड़ा ईस्टर्न कोस्ट में। इसी तरह वेस्टर्न कोस्ट में जो है एस्टरीज की फॉर्मेशन होती है, ठीक है, जहाँ पर इतने ज़्यादा सेडिमेंट नहीं होते एज कंपेयर टू अगर हम ईस्ट कोस्ट में डेल्टास की बात करें तो। जुआरी रिवर की एस्टरी जो है जहाँ पर, वहाँ पर गोवा पोर्ट है जिसको मारमुगाओ पोर्ट भी कहते हैं, आपने याद रखना। Where is Panambur port located? तो पनम्बूर पोर्ट जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है। अब ये कंफ्यूजन आ गई ना, बेशक अगर आपको पता होगा ना कि पनम्बूर पोर्ट ना न्यू मैंगलोर पोर्ट को ही कहते हैं, न्यू मैंगलोर पोर्ट जो हमने मैंगलोर पोर्ट पढ़ा ना उसी का दूसरा नाम है पनम्बूर पोर्ट। तो अब आपको पता है कि न्यू मैंगलोर पोर्ट कहाँ पर है, कर्नाटका में है, आयरन ओर के लिए फेमस है। तो अगर आपको इसका दूसरा नाम पता होगा तो आप इजिली कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, where is Vizag port? Vizag port Visakhapatnam port की बात हो रही है, जो डीपेस्ट पोर्ट है इंडिया का। तो ये कहाँ पर है? विशाखापट्टनम। आपको पता है विशाखापट्टनम कहाँ पर है, तमिलनाडु, केरला, तेलंगाना, महाराष्ट्र और नन ऑफ this. तो इनमें से कहीं भी नहीं है, आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम या वाइजैग पोर्ट, आपको ये याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, which state is associated is the Paradip port? तो पारादीप पोर्ट कौन सी स्टेट में है ये हमें बताना है। महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, ओडिशा। तो मैंने आपको बताया ओडिशा में हमारा पारादीप पोर्ट है, ये मेजर पोर्ट है इंडिया का, तो आपको पता होना चाहिए। Where is Tuticorin port located? तो ट्यूटिकॉन पोर्ट कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। तमिलनाडु में तीन पोर्ट हैं, एक चेन्नई पोर्ट है, ठीक है, एक ट्यूटिकॉन पोर्ट है, एक इन्नोर पोर्ट है। तो ये आपको याद रखना है, ये तीनों पोर्ट कहाँ पर हैं? हमारे तमिलनाडु में है। चेन्नई पोर्ट ओल्डेस्ट पोर्ट है अमंग थर्टीन पोर्ट। ट्यूटिकॉन पोर्ट की बात करें, ये शैलो वाटर पोर्ट है, तो आप ऐसे इसको याद रख सकते हो, ठीक है। This is all about for today's lecture. इस एमसीक्यूज के आंसर्स भी मैंने डाल दिए पीडीएफ में, टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, ठीक है। और अगर आपको हमारे चैनल का कंटेंट पसंद आ रहा है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें to those who are preparing for competitive exam. आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, वहां पर आपको डिफरेंट टॉपिक्स के रिलेटेड एमसीक्यूज मिल जाएंगे, प्लस हमने लेक्चर्स भी डाले हुए हैं, चाहे वो polity, history, geography, different subjects के रिलेटेड आप उनको एक्सेस कर सकते हैं। JKSSB एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारे चैनल में आपके लिए बहुत uh, कुछ है पढ़ने के लिए, चाहे वो FA, VLW, सभी एग्जाम्स के रिलेटेड कंटेंट बनाया हुआ है। प्लेलिस्ट में जाके उनके उन, उन आप प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हो। प्लस आप और भी किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, सेंटर की, जेकेपीएससी या किसी भी सेंटर की एग्जाम, सीडीएस वगैरह, एसएससी, तो आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हो। Thank you so much for watching.